Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और मुझे कमेंट किया था उर्वी वारूद ने और उन्होंने मुझसे ये कहा था कि सर बॉडी के फिजिक्स के हिसाब से या फिर बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आर्म होल निकालने का परफेक्ट तरीका बताएं। यानी कि हर किसी का अपना एक अलग साइज़ होता है, किसी का ब्रश साइज़ चालीस, अड़तीस, बयालीस, बत्तीस, चौंतीस, हर किसी का अलग साइज़ होता है। तो हर एक के साइज़ के अकॉर्डिंग आर्म होल किस तरीके से निकाला जाता है। दोस्तों, आर्म होल की कटिंग करने के बहुत सारे तरीके हैं, हर किसी का अपना तरीका होता है, लेकिन मेरा जो तरीका होता है वो बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार नहीं होता। हम दोस्तों जिस तरह से आर्म होल की कटिंग करते हैं, आर्म होल का साइज़ निकालते हैं, वो डिपेंड करता है पीछे से गले के ऊपर, यानी आप पीछे से गला कितना डीप कर रहे हो। दोस्तों स्टेप बाय स्टेप मैं आपको आज की वीडियो में पूरा तरीका बताऊंगा किस तरह से आपको आर्म होल की कटिंग करनी है साइज़ के अकॉर्डिंग। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ, अगर आप स्टिचिंग का शौक रखते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, मैं आपको साइज़ के अकॉर्डिंग नहीं, मैं आपको गले के अकॉर्डिंग बताऊंगा। जो मेरा फार्मूला है, जो मेरा तरीका है कि आर्म होल की कटिंग कैसे की जाती है, उसके लिए दोस्तों ये देखिए प्रैक्टिकली मैंने एक कपड़े को बिछा रखा है और इसी कपड़े पर मैं आपको बताऊँगा कि किस हिसाब से, गले के हिसाब से आपको आर्म होल की कटिंग करनी पड़ती है ताकि आर्म होल बिल्कुल परफेक्ट आए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि कितने बड़े गले में कितना आर्म होल लिया जाता है। तो दोस्तों इसके लिए प्रैक्टिकली मैं आपको डमी पे मेजरमेंट लेकर दिखाता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से हम इस पर कटिंग करेंगे। दोस्तों पहले मैं आपको डमी पे समझा देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देखें तो मेरे पास ये डमी है और ये डमी का पीछे वाला भाग है, यानी कि दोस्तों यहाँ से हम जो है इसका तीरा नापते हैं। तो ये देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक, ठीक है, इसका जो तीरा बन रहा है दोस्तों वो है तेरह इंच। ये डमी है दोस्तों, डमी का तेरह ही है, बाकी हर किसी का तीरे का साइज़ अलग होता है, किसी का चौदह होता है, किसी का पंद्रह भी होता है। तो दोस्तों जब भी आपने कभी कॉलर वाला गला बनाना हो तो आपको पूरा का पूरा इसका जो तीरा है उतना ही रखना पड़ता है। जैसे इसका तीरा कितना है, तेरह इंच, तो आपको अगर मान लीजिए किसी का कॉलर वाला गला बना रहे हो तो आपको रखना पड़ेगा तीरा पूरा तेरह इंच और उसके हिसाब से आपको आर्म होल निकालना पड़ेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स पीछे से गला अगर छोटा है, छोटे का मतलब देखिए इस जगह से गले के हम नाप लेते हैं, मान लीजिए पीछे से गला किसी का एक इंच, दो इंच, तीन इंच या फिर चार इंच, चार इंच तक दोस्तों अगर पीछे से जब किसी का गला होता है तो पूरा उतना ही तीरा रखना पड़ता है जितना किसी का होता है। ये देखिए जैसे तीरा इसका तेरह है तो तेरह ही रखना पड़ेगा और तीरे के हिसाब से भी हम उसका जो आर्म होल निकालते हैं वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताऊंगा। लेकिन दोस्तों चार इंच से बड़ा जब गला हो जाता है, ये देखिए पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये सारा का सारा जो प्रोसीजर है दोस्तों, ये देखिए इस पर मैं इस पर राउंड में कर देता हूँ। ये गला हो गया, ठीक है, इसके ऊपर ये वाला गला हो गया, और इसके ऊपर ये गला हो गया और इसके ऊपर हो गया ये गला। दोस्तों इस तरह से जो गले बन रहे हैं ये साइज़ के अकॉर्डिंग है। अब गले के साइज़ के अकॉर्डिंग ही हमने आर्म होल को निकालना है। इसके लिए दोस्तों मैं प्रैक्टिकली आपको लेके चलता हूँ वापस, आइए समझाता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं बात करूँगा कॉलर वाले गले की। तो दोस्तों तीरा कितना था? तेरह इंच। और तेरह का आधा कितना होता है? साढ़े छः। तो साढ़े छः इंच पे आपको निशान लगाना है, ये देखिए इस प्रकार से। अगर किसी का तीरा तेरह है तो साढ़े छः पे ही आपको निशान लगाना है, हाफ पे निशान लगाना है। अगर मान लीजिए किसी का तीरा चौदह है तो आपको निशान कितने पे लगाना है? निशान आपको लगाना है सात पे। ये देखिए सात दूनी चौदह। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको निशान लगाना है। मान लीजिए कि तीरा है किसी का चौदह, तो चौदह का आधा कितना होता है? सात। सात इंच पे आपको सीधा एक निशान लगाना है। ये देखिए मैंने निशान ये लगा दिया है। अब सिंपल फार्मूला ये होता है कि इसमें बॉडी का मेजरमेंट कोई डिपेंड नहीं करता, चाहे मान लीजिए किसी की चेस्ट चालीस है, चाहे बयालीस है, चाहे पचास है, डिपेंड करता है तीरे पे। तो सीधी सी बात है दोस्तों, अगर किसी की चेस्ट पचास इंच है तो उसका जो तीरा वो भी बड़ा ही होगा। ऐसा नहीं है कि पचास इंच किसी का सीना है और उसका जो तीरा है वो बहुत कम हो, क्योंकि दोस्तों बॉडी के हिसाब से तीरा भी बड़ा हो ही जाता है। तो मान लेते हैं किसी का जो तीरा है वो है, सपोज करते हैं सोलह इंच, तो सोलह का आधा कितना होता है? सोलह का आधा होता है आठ। ये देखिए आठ इंच पर निशान लगा दिया। ये आपको मैं बड़े साइज के हिसाब से बता रहा हूँ। ये देखिए आठ इंच हो गया तीरा। अब हमें आर्म होल कैसे निकालना है? आर्म होल के दोस्तों बस करना कुछ नहीं, आपको आधा इंच बढ़ा देना है। ये देखिए यहाँ से कितना है, आठ का, सोलह का आधा कितना होता है आठ, और तीरा आपको बढ़ाना है आधा इंच, तो लगाना है आपको साढ़े आठ पे निशान। ये देखिए ये साढ़े आठ पे आपको निशान लगाना है इस प्रकार से। अगर मान लीजिए किसी का तीरा तेरह है तो साढ़े छः पे निशान लगा दिया। ये देखिए आप देख सकते हो ये साढ़े छः पे निशान लगाया था मैंने, और यहाँ से आपको आधा इंच बढ़ाना है, वो कितना लेना है आपको सात इंच। बस ये सिंपल सा फार्मूला है, जितना भी आप तीरा रखते हो उससे आपको आधा इंच बढ़ाकर ही लेना है। लेकिन ये फार्मूला डिपेंड करता है किस पर? ये डिपेंड करता है उन गलों पे, या तो कॉलर वाला गला हो या फिर कॉलर से लेकर चार इंच तक का जो गला होता है वो छोटे गले में ही आता है। क्योंकि दोस्तों उसके पीछे कारण ये होता है कि जो छोटा गला होता है या जो कॉलर वाला गला होता है या फिर बोट गला होता है, ये छोटे गले होते हैं और पीछे से इनमें इतना स्पेस नहीं होता कि पहनने के बाद ये गले फैल सकें, इसलिए इनका तीरा पूरा का पूरा ही हमें रखना पड़ता है। अगर आप इनका तीरा कम कर दोगे तो वो जो आपका जो तीरा है शोल्डर फंस जाएगा, पहनने में भी कंफर्टेबल नहीं रहेगा। तो इस हिसाब से आपको शोल्डर का जो है ये फार्मूला निकालना होता है। रही बात इसकी जो गोलाई वो कैसे दी जाती है, तो सिंपल सा फार्मूला ये होता है। ये देखिए जैसे यहाँ पर है ये आठ दूनी सोलह, तो यहाँ से आपको एक इंच कम करना होता है। तो जैसे यहाँ से मैंने कितना लिया है आठ, तो यहाँ से एक इंच कम करके कितना लेंगे, ये लेंगे हम सात इंच। इस प्रकार से सात इंच पे आपको उसको मिलाना होता है। ये देखिए ठीक है। अगर मान लीजिए आप रख रहे हो तीरा सात, ये देखिए सात है, तो इधर से एक इंच कम करके आपको कितना लेना है, इधर से लेना छः इंच पे। ये देखिए एक इंच हमेशा कम लेना है इस तरह के गलों में जिनका जो गला पीछे से छोटा हो या फिर कॉलर वाला हो या फिर बोट गला हो। लेकिन दोस्तों ये जो फार्मूला केवल उसी तरह के गलों में डिपेंड करता है जो गले छोटे हैं या फिर कॉलर वाले गले होते हैं। रही बात दोस्तों, अभी आप सोच रहे होगे यहाँ से एक इंच कम क्यों किया है, इसके लिए भी दोस्तों मैं आपको प्रैक्टिकली समझाऊंगा डमी पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये है डमी का फ्रंट वाला पार्ट और मैं आपको बताता हूँ कि मैंने एक इंच इधर से जो अंदर की तरफ कम क्यों लिया था। दोस्तों डमी है, डमी हो या फिर किसी का बॉडी स्ट्रक्चर हो, लेडीज हो चाहे जेंट्स हो, सबका एक जैसा ही होता है। ये जो चीज़ होती है दोस्तों, ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक ये कितनी टोटल तेरह इंच है, लेकिन यहाँ से ये अपने आप कम हो जाती है। आप खुद का भी बॉडी स्ट्रक्चर देख सकते हो, ये देखिए ये कितना है, लगभग ये बारह इंच है। तो इस प्रकार से दोस्तों बॉडी स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि ऊपर से जो शोल्डर वो चौड़े होते हैं, अंदर की तरफ इस प्रकार से थोड़ा उनमें आप खुद का भी बॉडी स्ट्रक्चर देख लोगे, आपको कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। इसलिए एक इंच यहाँ से कम लिया जाता है। लेकिन दोस्तों ये जो फार्मूला हम यूज़ करते हैं, मैंने आपको पहले भी बता दिया है, कॉलर वाले सूटों में कॉलर वाला जो गला होता है या फिर बोट गला या फिर पीछे से गला चार इंच तक हो। लेकिन दोस्तों पीछे से गला अगर बड़ा है, यानी कि पाँच इंच, छः इंच, सात इंच, आठ इंच है, तो उसके लिए आपको कैसे आर्म होल की कटिंग करनी है, कैसे निकालना है, वो आपको समझाता हूँ मैं प्रैक्टिकली काउंटर पर। फ्रेंड्स अब बात करते हैं पीछे से गला अगर किसी का डीप है, तो मान लेते हैं किसी का पीछे से गला आठ इंच है, तो सिंपल सा फार्मूला ये होता है, क्योंकि दोस्तों जब डीप गला होता है तो शोल्डर के अपने आप ही फैल जाते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको तीरा लेना है फिक्स छः इंच। ये देखिए छः इंच ही तीरा लेना है। ये जो मैं आपको मेजरमेंट बता रहा हूँ एक मीडियम साइज़ के लिए बता रहा हूँ। ये देखिए यहाँ से कितना लिया मैंने छः इंच, और आपको जो आर्म होल लेना है वो लेना है आपको साढ़े छः इंच, यानी आधा इंच बढ़ा के। कुल मिला के दोस्तों बात ये है कि अगर आप किसी भी प्रकार का आर्म होल निकाल रहे हो, आपको तीरे से आधा इंच बढ़ाकर ही लेना है। ये देखिए डीप गले के लिए ले रहा हूँ मैं, छः इंच मैंने लिया है इसका तीरा और साढ़े छः इंच मैंने लिया है कितना इसका आर्म होल। इस प्रकार से साढ़े छः पे आपको सीधा निशान लगाना है, ये देखें। लेकिन इसमें दोस्तों एक बात ये मायने रखती है कि जब हम कॉलर वाला गला बनाते हैं तो मैंने आपको बोला था कि जैसे यहाँ से छः है तो इधर से एक इंच कम आपको लेना होता है, पाँच इंच पे आता है, लेकिन इसमें आपको ऐसा नहीं करना, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। छः का मतलब छः तो सीधा आपको स्ट्रेट लाइन इस प्रकार से खींचनी है, देखिए, क्योंकि दोस्तों इसमें वो वाला फार्मूला काम नहीं करेगा जो हम क्रॉस में लेते हैं, जैसे अभी मैंने आपको बताया। क्योंकि दोस्तों ऊपर से भी छः है तो नीचे से इसमें क्या होगा कि अपने आप इधर से आपकी जो गुलाई आपको देनी है, बस यहाँ से डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए, ये देखिए, बाकी जो भी आपका बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार आप अपनी फिटिंग के निशान यहाँ पर लगा सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर नौ इंच पर लगा रहा हूँ, ठीक है। और एक वैसे ही आपको समझाने के लिए हल्के से मैं निशान लगा देता हूँ, ये देखिए। कुल मिला के दोस्तों बात सारी वो है, अगर पीछे से गला डीप है तो आपको छः इंच तीरा रखना है और साढ़े छः इंच आपको आर्म होल लेना है। लेकिन मान लीजिए दोस्तों अगर किसी का गला बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, यानी कि ग्यारह इंच, साढ़े ग्यारह इंच तक किसी का कोई गला पहन रही है कोई लेडीज़, तो उसके लिए क्या करना है, आपको जो छः इंच तीरा इसको भी कम करना है। इसको कितना करना है, इसको आपको करना है साढ़े पाँच। ये देखिए साढ़े पाँच पे आपको निशान लगाना है और इस निशान को बिल्कुल सीधा लेकर आना है, ये देखिए इस तरह से।
क्योंकि दोस्तों जितना बड़ा डीप गला होगा उतना ही आपको शोल्डर कम करना होगा। लेकिन एक चीज़ का यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि ये जो साढ़े पाँच से कम आपको नहीं रखना, ठीक है, चाहे कितना भी डीप हो, साढ़े पाँच इंच तक ठीक होता है। अगर इससे ज़्यादा आप कम कर दोगे तो फिर गला बनाने के लिए स्पेस नहीं बचेगा, क्योंकि ढाई या तीन इंच का मान लीजिए हम गला भी बना देते हैं चौड़ाई में इस प्रकार से, तो ये पट्टी बहुत कम बच जाती है। तो साढ़े पाँच लास्ट आपको रखना है। लेकिन आर्म होल का बस आपको ध्यान रखना है, आर्म होल आपको साढ़े छः से कम नहीं लेना, आर्म होल तो साढ़े छः ही लेना है। यहाँ से आप कम कर सकते हो साढ़े पाँच, तो इस जगह आप थोड़ा सा इसको साढ़े छः ही रखना है आपको, इससे कम नहीं लेना। अगर इससे भी आप कम कर दोगे फिर आर्म होल टाइट हो जाएगा। बस दोस्तों इस चीज़ का थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, हर किसी को, बिगनर्स को होता है, लेकिन जब आप रेगुलर काम करते हो, बार बार अभ्यास करते हो, तो ये सारी प्रॉब्लम्स आपकी अपने आप सोल्व हो जाती हैं, आपको खुद पता लग जाता है। बाकी रही बात, कुछ लोगों का अपना ये तरीका होता है कि वो बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार, यानी कि मान लो चालीस इंच किसी का सीना है तो छत्तीस है, किसी का बयालीस है, उस हिसाब से भी आर्म होल निकालते हैं, वो उनका तरीका होगा। लेकिन दोस्तों मेरा जो तरीका है बिल्कुल परफेक्ट तरीका है, मैं इसी तरीके से काम कर रहा हूँ और लास्ट सोलह सालों से मैं काम कर रहा हूँ, मुझे आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई। और ये तरीका मुझे लगता है बहुत ही आसान है, बिल्कुल आसान है बिल्कुल। ये देखिए दोस्तों, बस करना कुछ नहीं है, जितना भी तीरा लिया उससे आपको आधा इंच ही बढ़ाना है। तो दोस्तों ये थी मेरी छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि आर्म होल निकालने का जो तरीका है क्या तरीका है। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो, अगर आपको वीडियो समझ आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.